हेलो एंड welcome दोस्तों। तो आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं हॉलीवुड की एक रोमांटिक मूवी को। दोस्तों इस मूवी का नाम है Lay the favourite, जो 2012 में रिलीज हुई थी। दोस्तों इस मूवी में घपाघप वाला सीन भर भर के दिया हुआ है, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि आपको मज़ा बहुत ही आने वाला है। तो चलिए हम इस मूवी की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों इस मूवी की स्टार्टिंग में हम एक वैत नाम की लड़की को देखते हैं, जो दोस्तों एक लैब डांसर होती है। लैब डांसर क्या होती है दोस्तों, मैं आपको वो बता देता हूँ। लैब डांसर वो होती है जो हर किसी के घर जाती है और डांस करती है और लोगों का एंटरटेनमेंट करती है। लेकिन दोस्तों इसके साथ घटना यही घटती है कि ये जिस किसी के घर भी जा कर के डांस करती है वो इसके साथ घपाघप करना चाहता है और इसे धमकी देकर या अपने गन के दम पर इसके साथ घपाघप करते हैं। ये सारा कुछ देख करके ये परेशान हो जाती है। तो इसके बारे में वो अपने बाप से बात करती है और कहती है कि मैं इससे बड़ा करना चाहती हूँ, मैं कुछ बड़ा करना चाहती हूँ और मैं बड़ा पैसा कमाना चाहती हूँ, मेरा सपना ही कुछ और है, मैं ये नहीं करना चाहती। तो वो अपने सपने को पूरा करने के लिए घर से निकल जाती है और जब ये निकलती है तो इसकी मुलाकात एक डिंक नाम के आदमी से होता है जो एक गैम्बलिंग करता है। गैम्बलिंग करके वो बहुत सारे पैसे बनाता है, जिसे देख करके उस पर वैत फिदा हो जाती है। डिंक एक दिन वैत को गैम्बलिंग करके जहां वो पैसा बनाता है वहां लेकर के जाता है। वहां जाते ही वैत देखती है कि डिंक ने एक ही बार में बहुत सारा पैसा बना लिया। तो ये सारा कुछ देख करके वैत भी यही करना चाहती है और फिर वैत भी गैम्बलिंग में पैसा लगाती है। तो एक ही दिन में दो हज़ार डॉलर कमा लेती है। इसको देख करके उसे समझ में आ जाता है कि वो जो करना चाहती है वो यही है और इसी से वो पैसा बना सकती है और अपना नाम बना सकती है। बैत फिर बड़े लेवल पे गैम्बलिंग शुरू कर देती है और बहुत सारा पैसा बनाने लगती है। लेकिन वो डिंग से कहती है कि मैं इससे भी ज़्यादा पैसा बनाना चाहती हूँ। तब तक डिंग से वैत को बहुत ज़्यादा प्यार हो जाता है और वो एक दूसरे के साथ मिलकर घपाघप भी करते हैं। फिर बैत को डिंक बताता है कि तुम जाओ रोजर नाम के एक व्यक्ति से मिलो जो इस गैम्बलिंग में बहुत बड़ा मास्टर है, जो तुम्हें बहुत सारा पैसा बनाने के लिए बताएगा कि कैसे इस गैम्बलिंग से बहुत सारा पैसा बनाया जा सकता है। तो फिर वैत रोजर से मिलने जाती है और रोजर के साथ मिल करके वो गैम्बलिंग स्टार्ट कर देती है और फिर वो बहुत बड़ा पैसा बनाने लगती है। लेकिन दोस्तों इस बीच में इसके साथ एक घटना हो जाता है कि इसे रोजर से भी प्यार हो जाता है और रोजर के साथ ये मिल करके पैसा बनाती है और वो सब कुछ करती है जो आप सोच रहे हो। हाँ, वही घपाघप भी बहुत सारा करती है। यानी इसके साथ यही प्रॉब्लम होता है दोस्तों कि ये जिस किसी भी से भी मिलती है वो उसके साथ घपाघप करना चाहती है और वो भी करने लगती है। फिर धीरे धीरे दोस्तों ये होता है कि ये सारी बातें लोगों को पता चल जाती है और पब्लिक पुलिस को पता चल जाती है। तो फिर इनके ऊपर छानबीन शुरू हो जाती है, जिससे वो डिंग को कहती है कि ये हम पकड़े जा सकते हैं, छानबीन शुरू हो गई है। और रोजर भी ये कहता है, तो वो वहाँ से कहीं छोड़ करके दूसरे जगह चले जाते हैं। फिर डिंग भी कहीं चला जाता है और रोजर भी कहीं चला जाता है और दोस्तों आप वैद भी कहीं चली जाती है। फिर वो वैद चाहती है कि जो पैसा मेरा रोजर के पास है वो पैसा मैं ले लूँ, लेकिन दोस्तों वो पैसा उसे नहीं मिल पाता है क्योंकि वो एक और पर्सन ने रखा होता है जिसके पास वो पैसा होता है। तो वो डिंग से कहती है कि ऐसा हो रहा है हमारे साथ, पैसा नहीं मिल रहा है। तो डिंग कहता है कि मैं अपनी वाइफ के साथ घूमने आ रहा आ रहा हूँ, तुम भी आओ और वहीं मिल के हम इसके बारे में बात करेंगे। फिर रोजर भी वहाँ जाता है और डिंग भी और बैद भी, वो मिलते हैं और इसके बारे में बात करते हैं। फिर वो उस आदमी के पास कॉल करते हैं और उसे कहते हैं कि अगर तुमने हमें पैसा नहीं दिया तो तुम पकड़े जाओगे, इस प्रकार के सबूत पुलिस को मिली है कि इसमें तुम ही बचोगे, हम नहीं बचेंगे। तो ये सारी बातें सुनकर वो आदमी डर जाता है और उन्हें पैसा दे देता है। फिर ये क्या करते हैं कि वो सारा पैसा एक गेम में लगा देते हैं और गेम में लगाने के बाद वो पैसा कमा लेते हैं और वो बहुत सारा पैसा बना लेते हैं। इसके बाद डिंक अपनी वाइफ के साथ हैप्पी हैप्पी रहने लगता है और वैद भी अपने बॉयफ्रेंड रोजर के साथ हैप्पी हैप्पी रहने लगती है। फिर ये मूवी यहीं पे समाप्त हो जाती है। दोस्तों आज का मूवी का एक्सप्लेनेशन कैसा लगा हमें Comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अगर आप इसी प्रकार के मूवी का एक्सप्लेनेशन जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।